अच्छा भाई, एनर्जी का ग्लोबल क्राइसिस आया हुआ है, ऑयल की अवेलेबिलिटी नहीं है। रशिया ने जो इम्पोज करी है वॉर यूक्रेन पे, उसकी वजह से यूरोपियन यूनियन ने उस पर सैंक्शंस लगा दी हैं, यूरोप ने भी सैंक्शंस लगा दी हैं और उसका जो इफेक्ट है वो ऑल ओवर द वर्ल्ड आ रहा है। फैक्ट्रीज की जो प्रोडक्शन है वो डिसरप्टेड है और जो ऑयल है उनको वो महंगा मिल रहा है, प्लस होम्स के लिए जो नेचुरल गैस है वो भी अवेलेबल नहीं है। तो at the end of the day consumer को महंगी गैस, महंगा ऑयल मिल रहा है, जिसकी वजह से उसके जो मंथली बजट्स है वो हाउस होल्ड के वो भी अफेक्ट हो रहे हैं, प्लस प्रोडक्शन भी अफेक्ट हो रही है, प्लस जो इन्फ्लेशनरी प्राइसेस हैं हर कमोडिटी की प्राइस भी बहुत राइज़ कर रही है। आ, तो क्या कहना है आपका इस पर?
देखें, एक पुराना सिस्टम था जिस पे हम चल रहे थे एनर्जी में कि गवर्नमेंट जो है वो एनर्जी बनाएगी एक दूर दराज इलाके में और वहाँ से फिर उसको ट्रांसमिट करेगी और लोकल एरियाज़ में डिस्ट्रीब्यूट करवाएगी और फिर वहाँ से पेमेंट कलेक्ट करेगी और हमारे घरों तक वो उस पूरे निज़ाम के थ्रू हम बिजली पहुँचेंगे। अब हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जबकि सोलर पैनल्स और सोलर टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस हो गई है, हम अपने घर की छत को यूज़ करके ख़ुद प्रोडक्शन करके और ख़ुद उसकी यूटिलाइजेशन कर सकते हैं और उसको स्टोरेज बैटरी बैंक्स के थ्रू स्टोरेज भी कर सकते हैं और रात में यूज़ भी कर सकते हैं। आज के ज़माने में ओल्ड स्कूल तरीके से अगर हम चलते रहेंगे तो उसका उसका सोल्यूशन नहीं बल्कि उसका नेगेटिव इम्पैक्ट ही आएगा, जो कि आया भी है all over the world, not only Pakistan. हर किसी को यही फेस करना पड़ रहा है कि वो एनर्जी क्राइसिस की तरफ जाता जा रहा है, क्योंकि एक बहुत बड़ी कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूशन की होती है और फिर जो फॉसिल फ्यूल से हम बिजली बना रहे थे उसकी कॉस्ट और फिर डिस्ट्रीब्यूशन की कॉस्ट और फिर इस जो, जो वॉर हो रही है यूक्रेन और इसकी रशिया की, तो इतनी सारी कॉस्ट अगर बेयर करेंगे किसी भी मुल्क पे तो वो क्राइसिस की तरफ ही ऑटोमेटिकली चला जाएगा। इस सब में जो एक आसान हल जो कि अवेलेबल भी है मार्केट में वो Renewable Energy की तरफ जाना है, एज अ मुल्क भी और एज अ इंडिविजुअल भी। हमें एज अ मुल्क हम विंड टर्बाइंस लगा सकते हैं, हम हाइडल पावर की तरफ और जा सकते हैं, हम सोलर पैनल्स के बड़े बड़े प्लांट्स लगा सकते हैं। एज अ इंडिविजुअल हम छोटा विंड टर्बाइन लगा सकते हैं, हम अपनी छत को, अपनी फैक्ट्रीज़ को सोलर पैनल से भर सकते हैं ताकि हम अपनी इलेक्ट्रिसिटी ख़ुद बनाएं। अपने बड़े बड़े बैंक्स लगा सकते हैं बिजली के, बैटरीज़ के, जिसको हम स्टोर करके पूरे दिन को भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं और रात में भी हम अपनी यूटिलाइजेशन पूरी कर सकते हैं उसे।
अब एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस आ गया है उन उन मुल्कों के ऊपर जिन्होंने पुरानी स्कीम्स के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन करते थे। जो भी मुल्क नहीं शिफ्ट करेगा as a collective nation towards renewable energy, वो भी फीजिबल सस्टेनेबल Renewable Energy की तरफ नहीं शिफ्ट करेगा। ग्लोबल कार्बन फुटप्रिंट तो एक अलग मसला है, इकोनॉमिकली फीजिबल ही नहीं रहेगा कि वो महंगी बिजली लेकर, महंगी ऑयल लेकर, महंगी बिजली प्रोड्यूस करके अपनी प्रोडक्शन करे और लोगों को मैन्युफैक्चर्ड गुड्स प्रोड्यूस करे, मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को सेल करे, या लोगों को सेल्फ में घर पे कंजम्पशन करने के लिए, घर पे सस्टेन करने के लिए अपनी लिविंग को बिजली सेल करे। इसी तरह आप देख सकते हैं कि सोलर की या रिन्यूएबल्स के थ्रू जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, अगर वो सस्टेनेबल लेवल्स पे होती है, वो सस्ती होती है, तो उससे आपके जो मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं वो ग्लोबल इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा कंपेटिटिव हो जाते हैं। अगर दो रुपये की यूनिट बिजली से आपने एक चीज़ प्रोड्यूस करी है और उसको कंपेयर करें, अगर आपको पंद्रह रुपये का इलेक्ट्रिसिटी का यूनिट मिला और आपने उससे कोई गुड प्रोड्यूस करा है तो कंज्यूमर प्रोड्यूसर को कितना एडवांटेज मिल जाता है कि वो सस्ती बिजली के थ्रू एक प्रोड्यूस गुड को कम रेट पे दुनिया की ग्लोबल मार्केट में सेल कर सकता है।